हेलो बच्चो वेलकम टू आर यूट चैनल तोड़ेज वी विल डिस्कस एबाउट राउंडिंग आफ बच्चो आज हम क्या दिखेंगे राउंडिंग आफ पिछले लेक्चर में हमने क्या देखा था एर्रस ओप मेजरेंट के हमें सिग्निफिकेंट फिगर देखा और सिग है 2.5673 और कैसे हम इसको वैलो को 2.6 ले लेते हैं इसको कैसे हम लोगिया कह देते हैं कि 2.6 के एक्वल हो सकता है 2.6 के अप्रोक्समेट हो सकता है तो उसी को आज हम सिखने वाले हैं राउंडिंग आफ क्योंकि इसका भी फिजिक्स के अंदर कल्कुलेशन में बहुत ही आती है आपके डेसिमल के 10 डिजिट 5 डिजिट 6 डिजिट तर कल्कुलेशन होता है और उतने वालू के साथ फिर से आप अगन कल्कुलेशन करना आज मैं पॉशिबल नहीं है ठीक है तो अब क्या करते है तो रूल हमने फर्स नहीं है इफ टीजिट इस टूबी ड्रॉप ट करना है ठीक है हमनने कहां कि यहां पर इस कोई से कॉछ तри calm क्या करता है यहां पर जो इसका प्रिसीडिंग अमर्त बताब पे पहले व arrow जो डिजिट है उसमें कोई चेंज नहीं होता है तो इसको हम क्या लिख देंगे 2.6 ठीक है अगर इसा है कोई 3.73 है ठीक है तो यह क्या लिख देंगे 3.7 कोई चेंज नहीं होता लेकिन यहीं यहां पर देखिया if the digit to be dropped is more than 5 यहां पर 2.66 है, यहां पर लिखना यह इसको ड्रॉप करना है, क्या करेंगा हम यहांपर, 2.75 से उपर है, एक इंक्रीज कर देंगा, ठीक है, प्रेस्टीं डिजिट में क्या होता है, टो भी more than 5, यहां पर क्या होता है, यह more than 5 है आपका, तो इसमें क्या होता, इस तीडिट raised by 1 raised by 1 1 इसमें क्या होता है increase हो जाता है फिर एक और example आपको देख बताते है 4.36 ठीक है 3.6 है अब यह दिखें 5 से अधिक है तो यहां पी क्या हो जाएगा आपका 4.4 ठीक है यह round up हो गया तो इसको कहते है है बच्चो round up उसके बाद से rule 3 देखेंगा तो आईए देखते है रूल 3 क्या है इसके लिए तो अभी क्या देखा था कि जो ड्रॉप करना तो जैसे 2.356 है यहां फिर 2.32 है मतलब कि जिसको ड्रॉप करना या तो 5 से बड़ा है या फिर 5 से छोटा है ठीक है 5 से छोटा था को पर 2.36 हो जा रहा है ठीक है round up करके यह इतना हो जा रहा है लेकि अब यहां पर जो बात है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि जो rule 4 है sorry rule 3 और 4 है इसके बाद क्या हो रहा है कि 1 है 2 है 3 है मतलब कि 0 के लावा कोई और digit है तो इसमें क्या हो जाता है आपका यहां पर यह क्या होगा यहां पर यह क्या हो जाएगा यहां पर एक raise हो जाएगा बतलब 5 को drop करना है, लेकिन इसके बाद क्या है, एक non-zero digit है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 2 है, 3 हो सकता है, 5 हो सकता है, 4 हो सकता है, लो कोई भी non-zero digit होगा, तो उसमें preceding में one क्या होगा, increase होजाएगा, वहीं rule 4 क्या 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 है, पहला condition, यह digit टू भी ड्रॉप्ट, यह क्या हो गया, 5 को drop करना है, दूसरा, उसके बाद अगर followed by zeros, इसके बाद zero आता है, तो ठीक है, अगर zero आएगा, और इस से पहले, क्या होता है, the preceding digit is left unchained, if it is even, ठीक है, अगर मानने यहाँ पे even, 2.450 है, बतलब इस से पहले even है, यह क्या हो जागा, 2.4, कोई change नहीं करेंगे, ठीक है, लेकिन यही rule 5 में अभी हम देखेंगे, rule 5 में क्या होगा, 2.7, हमने 3, 5, 0 लियाता है, यहा raise by 1, यहाँ पे no raise, ठीक है, raise by 1, no raise, मतलब कि अगर कोई digit को change करना है, वो 5 है, ठीक है, drop है, करना है, उसको round off करना है, 5 है, उसकी बाद अगर 0 है, 0 है, तो अगर preceding, उसने preceding जो digit है, अगर आपका odd है, तो एक बढ़ा देंगे, अगर even है, तो उसमें कोई change नहीं होगा, और आपको वाइसाई के वाइसाई, 2.4 हम लिख देंगे, तो यह बच्चों क्या थी, आपके round of digits है, जिसको पाच्वाग आपको, अभी हम write down करके भी बता देते हैं, तो बच्चों में इसी की बात करना थी, if the digit to be dropped is 5 और 5, followed by 0s, then the preceding digit is raised by 1, if it is odd, मतलब अभी आपने example क्या देखा था, 2.35, ठीक है, 2.350, 5 को drop करना हमें, यहां इसके बाद followed by 0 है, और यहां पर यह क्या है, एक odd number है, ता हम यहां पी क्या लिखेंगे, इसको 2.4 लिखेंगे, अगर यह 2.362 है, ठीक है, 362 है, sorry, यहां पर 3, यहां पर 5 ही रहना चाहिए, अगर इसके बाद से क्या हो यहां, यक लिखेंगे, इसके फेंगे, होई चेंजर नहीं, जैसे rule 4 है, यह rule 4, रूल 4 है, लेकर रूल 3 क्या कहता है, अगर यह रहता Dieu 2.250, तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर फेंपर रूल फेंचैन्ज होगा, लेकिन अगर बात क्या होथी है, कि अगर आपका रा आज आ जा रहा है और इसके बाद 5,0 यहां पर देखिए ड्रॉप करना, यहां पर क्या करेंगे, 2.6 कर देखेंगे, 5 को यहां ड्रॉप करना, 0 है यहां पर, और यहां पर नॉन ड्रॉप एक रहे जोगा, तो 2.6 इंस्तान सरेंगे, तो यह बच्चों था आपका, राउंडि कर दो एंग